Hello friends, welcome to SEEKHSHA। आशा करते हैं सभी लोग अच्छे होंगे। तो friends, this is the second lecture on MCQs on Indian freedom struggle और काम आएंगे आपके UPSC, EPFO, AO, EO में। सिर्फ EPFO में नहीं, अगर आप UPSC सिविल सर्विसेज की प्रिपरेशन कर रहे हैं, स्टेट सर्विसेज की प्रिपरेशन कर रहे हैं, किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो ये क्वेश्चंस आपको काम आने वाले हैं, क्योंकि इतिहास एग्जाम के हिसाब से नहीं बदलता, ठीक है। और, अ, हर एग्जाम के लिए आपके लिए, अ, बेनिफिशियल रहेगा। इसमें छः क्वेश्चंस रहेंगे, ठीक है, एक क्वेश्चन एक्स्ट्रा इस बार। और प्रोसेस वही फॉलो करना है, क्वेश्चन को देखना है, फटाफट से आंसर आपने पॉज करना है, वीडियो खुद से पढ़ना है, टाइम देना है, खुद को आंसर करने की कोशिश करनी है, और उसके बाद देखना है कि पाँच में से आपके कितने क्वेश्चंस ठीक होते हैं। कमेंट सेक्शन में आप बता भी सकते हैं कि हमारे इतने क्वेश्चंस ठीक हुए, स्किप भी कर सकते हो आप, ठीक है। चलो पहला क्वेश्चन, अगेन रिवोल्ट ऑफ 1857 से पहले कुछ क्वेश्चंस देखेंगे। पिछले वीडियो में भी रिवोल्ट ऑफ 1857 के क्वेश्चंस किए थे। कोशिश ये है कि मैक्सिमम, अ, क्वेश्चंस आपको करा दूं मैं। अ, मेरा मतलब यहाँ पर मकसद यहाँ पर ये नहीं है कि फटाफट से बस टॉपिक्स खत्म करने हैं, मैक्सिमम क्वेश्चंस कराने की कोशिश करूंगा। तो इनमें से किसने कहा here lay the women who was the only man among the rebels, और ये जो स्टेटमेंट है ये दी गई थी रानी लक्ष्मीबाई के लिए। रानी लक्ष्मीबाई के लिए ये स्टेटमेंट जो है दी गई थी। और किसने ये स्टेटमेंट बोली थी, here lay the women who was the only man among the rebels? Hugh Ross, sir Colin Campbell, John Nicholson या नन ऑफ the above. एक मूवी आई थी अभी रिसेंटली, कंगना रनौत उसमें एक्ट्रेस थी मणिकर्णिका, ठीक है, जो रानी झांसी के ऊपर ही, अ, मूवी बनी हुई है, उसमें भी, अ, ये स्टेटमेंट लास्ट में मूवी में कंक्लूड करते हुए दिखाया गया है। और जिन्होंने डिफीट किया था रानी लक्ष्मीबाई को, basically he only made that particular statement and the answer here is Hugh Ross. Okay, तो आंसर यहाँ पर आपका ऑप्शन ए हो जाएगा, ऑप्शन ए। ओके, चलो next question, next important question है। देखो लीडर, अ, जो है वो इंपॉर्टेंट रहती है। जब भी हम रिवोल्ट ऑफ 1857 की बात करते हैं तो लीडर वाला एरिया जो है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। अक्सर सवाल पूछे जाते हैं कि भाई किस एरिया में किसने लीड किया था, तो वही आपका मैच the following में है कि आपको बताना है कि कौन सा करेक्टली मैच्ड है। नाना साहेब कानपुर, कुंवर सिंह बिहार, बेगम हजरत महल दिल्ली, बख्त खान लखनऊ। तो इनमें से कौन सा करेक्टली मैच्ड है? 1 एंड 2, 2 3 4, 1 3 एंड 4 या फिर 1 2 3 एंड 4। ठीक है जी, अ, एक मिनट का अपने आप को आपने समय देना है, वीडियो पॉज करके फिर आंसर करना है इसको। तो देखो नाना साहेब और कानपुर बिल्कुल सही मैच्ड है, कुंवर सिंह और बिहार भी बिल्कुल सही मैच्ड है, ठीक है, तो 1 और 2 तो बिल्कुल सही मैच्ड है। तो देखो जहां पर 1 नहीं है वो ऑप्शन कैंसिल हो गया, जहां पर 2 नहीं है वो ऑप्शन कैंसिल हो गया। अब अपने पास बचता है ऑप्शन ए या ऑप्शन डी, इनमें से ही एक आंसर हो सकता है क्योंकि 1 और 2 तो बिल्कुल करेक्ट है और अपने से करेक्टली मैच्ड पूछा गया है, ठीक है। ब-, बेगम हजरत महल दिल्ली, ये गलत हो जाता है, ये गलत हो जाता है तो ऑटोमेटिकली ऑप्शन डी भी गलत हो जाता है। अब इन दोनों में से अगर आपको एक भी पता था ना तो आप आंसर ऑटोमेटिकली कर सकते हो, क्योंकि बख्त खान भी लखनऊ में नहीं था। अब फॉर एग्जाम्पल आपको बेगम हजरत महल नहीं पता था कि वो कहाँ पे थी, लेकिन बख्त खान का पता था, तब भी ऑटोमेटिकली ऑप्शन डी कैलकुलेट हो जाता, तब भी आंसर आपका क्या बन जाता, ऑप्शन ए। ठीक है, तो option A will be the correct answer. थोड़ी सी एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं इसकी। ठीक है जी, तो पेयर वन मैंने आपको बताया कि करेक्टली मैच्ड है नाना साहिब जो एडॉप्टेड सन थे पेशवा बाजीराव के, उनको पेंशन देने से मना कर दिया था अंग्रेजों ने और इसी चीज ने उनको ऑफेंड किया था। अल्टीमेटली कानपुर में उन्होंने एक आर्म फोर्स रेस की और ब्रिटिश, अ, जो गैरिसन था उसके ऊपर कब्जा कर लिया और अपने आप को पेशवा क्लेम कर दिया। And he declare that he was the governor under the emperor Bahadur Shah Zafar. हमने पिछले वीडियो में भी देखा था कि बहादुर शाह जफर को नॉमिनल हेड बना दिया गया था। ठीक है, बाकी के जो प्रिंसेस थे या जो पेशवास थे उन्होंने भी एक्सेप्ट कर लिया था कि they are fighting the war under the Mughal emperor. ठीक है जी, पेयर टू ये भी करेक्टली मैच्ड है। बिहार में जमींदार थे कुंवर सिंह, इन्होंने भी रिबेलियन ज्वाइन कर लिया था। पेयर थ्री इनकरेक्टली मैच्ड है, आपका बेगम हजरत महल दिल्ली नहीं था, बेगम हजरत महल जो था लखनऊ में था। Okay, and she was the wife of Wajid Ali Shah, और वाजिद अली शाह की डेथ के बाद इन्होंने उनके बेटे बिरजिस कादिर को वहां पे उन, अ, वहां का नवाब डिक्लेयर कर दिया ड्यूरिंग द रिवोल्ट ऑफ 1857। और, अ, बिरजिस कादिर ने भी न, आपके पेशवा बाजीराव की तरह बहादुर शाह जफर के अंडर रूल करना जो है एक्सेप्ट किया। पेयर फोर इनकरेक्टली मैच्ड है, ये तो हमने पिछले वीडियो में समझा ही था, बख्त खान मैंने आपको बताया था। ठीक है, he was leading the revolt on behalf of Bahadur Shah Zafar. Okay, तो ये तो हमने पिछली क्लास में भी देखा था, तो आपको याद होना चाहिए था। ऑलराइट, चलिए next third question, which of the following statement is incorrect about the participation in the revolt of 1857। इनमें से कौन सा स्टेटमेंट इनकरेक्ट है रिलेटेड टू द पार्टिसिपेशन? ठीक है जी, इनकरेक्ट पूछा गया है, ध्यान रखना है, मैंने पहले भी कहा है कि सर्कल लगा लेना है पेपर के अंदर सबसे पहले। Western, eastern and southern regions were largely unaffected by the revolt, यानी कि यहां पर पार्टिसिपेशन जो थी वो ऑलमोस्ट निल थी। Option B, the educated Indians played a huge role in the spread of the idea of revolt. Third, money lenders and merchants did not support the war. Fourth, most Indian rurals took the side of British. इनमें से आपको इनकरेक्ट स्टेटमेंट जो है वो बताना है। थोड़ा सा कंफ्यूजिंग क्वेश्चन हो सकता है, अगर आपने इन डेप्थ स्टडी नहीं किया तो मुश्किल हो जाएगी इसका आंसर करना। आंसर यहां पर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा आपका option B, the educated Indians. देखो एजुकेटेड इंडियंस तो रिवोल्ट को सपोर्ट ही नहीं कर रहे थे, they did not support the war. ठीक है, इनका कहना था, इनका मानना यह था कि जो ब्रिटिशर्स हैं वो मॉडर्न अप्रोच लेकर के आ रहे हैं इंडिया में, मॉडर्न स्टडी लेकर के आ रहे हैं इंडिया में, और अगर ब्रिटिशर्स अभी चले गए तो फिर इंडिया जो है बैकवर्ड लुकिंग ही रह जाएगा। Okay, so they were against, uh, you know throwing out the Britishers और they were against the idea of war. तो इसीलिए आपका स्टेटमेंट बी जो है वो कंप्लीटली गलत हो जाता है। आंसर यहाँ पर आपका ऑप्शन बी होगा। ठीक है जी, अब देखो reasons of failure of revolt जब हम पढ़ते हैं तब हम ये सारे पॉइंट्स देखते हैं कि रिवोल्ट कामयाब क्यों नहीं हो पाया, 1857 का जो विद्रोह था वो क्यों कामयाब नहीं हुआ। देखो इसका ज्यादा स्प्रेड ही नहीं था, मेनली ये नॉर्दर्न इंडिया में ही था। ठीक है, तभी काफी जो, अ, हिस्टोरियंस हैं वो कहते हैं कि it was never the first war of independence. ये क्लेम किया जाता है क्योंकि उनका ये कहना है कि ये सिर्फ एक लोकलाइज्ड, अ, म्यूटिनी थी, म्यूटिनी थी, ये ऑल इंडिया लेवल का रिवोल्ट नहीं था। ठीक है, ईस्टर्न, सदर्न और वेस्टर्न पार्ट्स अगर आप इंडिया के देखते हो कंप्लीटली अनअफेक्टेड थे इस रिवोल्ट से। बड़े जो जमींदार थे, जो बड़े मनी लेंडर्स थे, मर्चेंट्स थे, एजुकेटेड इंडियंस थे, इन सबने इस वॉर का सपोर्ट नहीं किया उनके पर्सनल रीजंस की वजह से। जो इंडियंस इस रिवोल्ट में पार्टिसिपेट कर रहे थे उनके पास थे पुअर आर्म्स एंड इक्विपमेंट, ठीक है, हम तलवार भालों से लड़ रहे थे और अंग्रेजों के पास थी तोपें, ठीक है जी। नो कोऑर्डिनेशन और सेंट्रल लीडरशिप, अपने पास कोई सेंट्रल लीडरशिप नहीं थी। नाम के लिए हमने बहादुर शाह जफर को रखा था, पर वो तो खुद बहुत वीक थे, ठीक है। जितने भी रिबेलियंस, जितना भी रिवोल्ट में पार्टिसिपेट कर रहे थे प्रिंसेस अलग अलग जगहों पर, वो अपने आप में ही सब कुछ अपने डिसीजंस ले रहे थे, सेंट्रलाइज्ड अप्रोच नहीं थी, ठीक है। नो यूनिफाइड आइडियोलॉजी। जब हम रीजंस ऑफ रिवोल्ट पढ़ते हैं, मल्टीपल रीजंस, रीजंस देखते हैं कि भाई रिलीजियस रीजंस थे, सोशियो इकोनॉमिक रीजंस थे, ठीक है, उसके बाद राजाओं के प्रिंसेस के अपने रीजंस थे, ठीक है जी, सिपाहीज के अपने रीजंस थे। तो कोई भी एक रीजन के लिए नहीं लड़ रहा था, किसी की भी एक आइडियोलॉजी नहीं थी, सब अपने अपने फायदे के लिए लड़ रहे थे, सब अपने अपने मकसद के लिए लड़ रहे थे, ठीक है। तो नेशनलिज्म मिसिंग था, मॉडर्न नेशनलिज्म मिसिंग था। वो सिर्फ और सिर्फ क्योंकि हर कोई अंग्रेजों से किसी ना किसी कारण से दुखी था उसके लिए लड़ रहे थे। कोई एक यूनिफाइड आइडियोलॉजी नहीं थी कि हाँ भाई हम एक ऐसा हिंदुस्तान बनाएंगे, ऐसा कोई किसी के मन में नहीं था। सब अपने अपने मकसद से लड़ रहे थे कि मुझसे मेरा पेशवाशिप छीन लिया, मुझसे मेरा पेंशन छीन लिया, मेरे पे डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स लगा दिया, मेरा रिलीजन मुझसे छीन लिया, हर का अलग मकसद था, ठीक है। तो ये सारे पॉइंट्स आपने याद रखने हैं, क्वेश्चन इसके ऊपर डायरेक्ट बन सकता है जैसे अभी आपको पीछे दिखाया। Fourth question, the Indian war of independence was written by, ये तो बहुत इजी क्वेश्चन है, ठीक है। अगर ये क्वेश्चन आ जाता है ना पेपर में तो it is like a Sunday gift, इसको हम बोलते हैं संडे गिफ्ट, ताकि जो बच्चे पेपर देने गए हैं उनका जो है दिन ना खराब हो। एग्जामिनर इसीलिए एक आधा क्वेश्चन ऐसा रखता है कि ले बेटा खुश हो जा। और इसमें ज्यादा डिस्कशन नहीं करेंगे, आंसर है इसका option A, V D Savarkar, V D Savarkar. चलिए फिफ्थ क्वेश्चन, फिफ्थ क्वेश्चन अगर किसी ने पढ़ा है तो इजी है, मुश्किल नहीं है, इजी है। अगर पढ़ाई नहीं की फिर तो सारे ही क्वेश्चन मुश्किल है। Queen Proclamation issued on November 1, 1858 was announced by Lord Canning in a darbar organized in. देखो आप सब जानते हो 1857 का रिवोल्ट खत्म हुआ, उसके बाद क्या हुआ, ईस्ट इंडिया कंपनी को वहां की जो ब्रिटिश सरकार है उसने कहा कि तुम हो जाओ टाटा बाय बाय, अब रानी का सिक्का चलेगा, यानी कि ब्रिटेन की सरकार ने डायरेक्टली एडमिनिस्ट्रेशन अपने हाथ में ले ली और ईस्ट इंडिया कंपनी को कर दिया टाटा बाय बाय। अब east India company administration Bharat की नहीं संभालेगी, ठीक है। और क्वीन, एक नया एक्ट भी बनाया गया जिसका नाम था good government, good government of India act 1858। इसमें बहुत सारे प्रोविजंस थे जिनको भी हम डिस्कस नहीं करेंगे। फॉर एग्जांपल, एक सेक्रेटरी ऑफ स्टेट का ऑफिस बना दिया जो ब्रिटेन के कैबिनेट का मेंबर था, जो गवर्नर जनरल था उसको एडिशनल टाइटल दे दिया वॉइसरॉय, ये बोल दिया कि जो प्रिंसेस हैं अब उनकी जो टेरिटरी है उसके ऊपर कब्जा नहीं करेगी ब्रिटेन की सरकार। तो बहुत सारे पॉइंट्स थे इसमें, ठीक है। तो ये जो सारी अनाउंसमेंट्स थी ये इंडिया में की गई एक दरबार में, जिसको, जिसमें अनाउंसमेंट जो थी उन किसने की, लॉर्ड कैनिंग ने, जो पहले वॉइसरॉय बने।
हिंदुस्तान के फर्स्ट वॉइसरॉय बने, ठीक है जी। तो ये जो दरबार था कहां पर ऑर्गेनाइज हुआ था, जहां पर ये क्वीन प्रोक्लेमेशन जो है अनाउंस किया गया था 1 नवंबर 1858 को। देखो ये सारे फैक्ट्स हैं, एग्जामिनर पूछ सकता है क्योंकि आजकल फैक्चुअल सवाल पूछे जाते हैं, मैंने आपको पहले भी बताया। कानपुर में, दिल्ली में, मेरठ में या प्रयागराज में, कहां पर हुआ था? इजी सवाल है। चलिए आंसर देखें इसका। आंसर है इसका ऑप्शन डी, प्रयागराज। देखो जनरली अब हम जब हिस्ट्री की किताबें पढ़ते हैं, चाहे वो एनसीईआरटी है चाहे वो और कोई किताब है, तो जनरली इलाहाबाद लिखा होता है, क्योंकि प्रयागराज तो अभी अभी हुआ है ना दो तीन साल पहले, पहले तो इलाहाबाद ही था, तो इलाहाबाद लिखा होता है किताबों में। तो हो सकता है एग्जामिनर यहाँ पर इलाहाबाद दे दे ऑप्शन में, हो सकता है प्रयागराज दे दे, तो थोड़ा सा दिमाग का इस्तेमाल हमने ऐसी जगहों पर कर लेना है। ओके चलो ऑलराइट, ये डिस्कस कर चुके हैं। Last question, which of the following statement is incorrect with regard to subsidiary alliance. अब सब्सिडरी अलायंस आप कह दोगे कि सर ये तो 1857 के समय से पहले की है, पर बेटा इसको भी हम पढ़ते हैं one of the reason for the revolt of 1857, ठीक है, इसीलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो इनकरेक्ट बताना है सब्सिडरी अलायंस से रिलेटेड इसमें क्या इनकरेक्ट है। पहला, Indian rulers were not allowed to have their independent armed forces, जो हिंदुस्तान के राजा थे उनको कह दिया कि भाई तुम अपनी सेना, खुद की सेना नहीं रखोगे। दूसरा, company was supposed to provide protection to the Indian states in lieu of Diwani rights. Diwani rights basically क्या होता था कि भाई टैक्स वगैरह कलेक्ट करने की परमिशन, ठीक है। तीसरा, Indian rulers failed to make the payment then their part of territory was taken away as penalty. चौथा, लॉर्ड वेलेस्ले ने इसको इंट्रोड्यूस किया था ताकि कंपनी का जो राज्य साम्राज्य है उसका विस्तार किया जा सके हिंदुस्तान में। इनकरेक्ट स्टेटमेंट आपको बताना है, थोड़ा सा समय दें खुद को, वीडियो को पॉज करें, 10-15 सेकंड देखें, आराम से समझें क्वेश्चन को, हर पॉइंट को, मैं तो आपको फिर समझाऊंगा ही, ठीक है जी। चलिए आंसर इस केस में होगा आपका ऑप्शन बी। आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी। ऑप्शन बी जो है इनकरेक्ट है, ये ए नहीं है, ऑप्शन बी जो है इनकरेक्ट होगा, ठीक है। देखो स्टेटमेंट ए करेक्ट है, एक्सप्लेनेशन देखते हैं। स्टेटमेंट ए जो था वो करेक्ट है, इनको जो भी राजा सब्सिडरी अलायंस की ट्रीटी साइन कर रहे थे वो अपनी खुद की सेना नहीं रख सकते थे। था क्या बेसिकली, अंग्रेज प्रोटेक्शन प्रोवाइड कराएंगे, British East India Company protection provide कराएगी रूलर को, और प्रोटेक्शन प्रोवाइड कराने के लिए ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की जो सेना है वो उस राजा की टेरिटरी में रहेगी, ठीक है, और वो सारा खर्चा जो है उस सेना का वो राजा उठाएगा, लेकिन खुद की आर्मी नहीं मेंटेन करेगा। ऑलराइट, ऑप्शन बी इनकरेक्ट है। ऑप्शन बी में लिखा था कि ये सारा सब्सिडरी अलायंस में कंपनी को पे कैसे किया जाएगा, दीवानी के थ्रू। नहीं, ऐसा नहीं था। सब्सिडरी अलायंस में सीधा सीधा क्या था कि या तो आप हमें कैश दो, जो हम आपको अपनी आर्मी दे रहे हैं उसके उस सर्विसेज के लिए, या तो आप हमें कैश दो या फिर आप हमें जमीन दे दो, ठीक है। दीवानी राइट्स नहीं थे, या तो कैश या जमीन। ऑप्शन सी, ऑप्शन सी भी बिल्कुल सही है। अब अगर कोई राजा कैश नहीं पे कर पाया, फॉर एग्जांपल उसके पास पैसे नहीं थे, तो उस केस में कंपनी क्या कहती थी कि अगर आप हमें टाइम पर कैश नहीं दोगे तो हम आपकी टेरिटरी जो है वो ले लेंगे एज अ पेनल्टी, हम आपका कुछ जमीन जो है ले लेंगे एज अ पेनल्टी। उसके बाद ऑप्शन डी, ऑप्शन डी भी बिल्कुल सही है। लॉर्ड वेलेस्ले जो गवर्नर थे बंगाल के, उन्होंने ये सब्सिडरी अलायंस सबसे पहले इंट्रोड्यूस की थी और मकसद यही था ताकि कंपनी के रूल का एक्सपेंशन इंडिया में किया जा सके। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, क्वेश्चन बन सकता है हर के ऊपर। कई बार डायरेक्ट इजी क्वेश्चन बनाना होगा तो ये भी पूछ लेंगे कि सब्सिडरी अलायंस कौन से गवर्नर ऑफ बंगाल ने इंट्रोड्यूस की थी, आंसर हो जाएगा लॉर्ड वेलेस्ले। ऑलराइट, चलिए, so alright guys, this is it. इस वीडियो में हमें इतना ही करना था। वीडियोस आती रहेंगी, चिंता मत करो। अ, ऐसा नहीं है कि एक दिन में मैंने एक ही वीडियो डालनी है हिस्ट्री की, क्या पता मैं एक दिन में पांच डाल दूं, तो वो आपको चिंता नहीं करनी है, ठीक है। क्वेश्चंस आते रहेंगे और जितने क्वेश्चंस हो सकेंगे उतने कराऊंगा। जैसे मैंने बोला कि ऐसी लिमिटेशन नहीं है कि बस रिवोल्ट में से मैंने सिर्फ पांच ही क्वेश्चन कराने हैं, नहीं, अगर रिवोल्ट में से पच्चीस प्रोबेबल क्वेश्चन बनते हैं तो पच्चीस कराऊंगा, चिंता मत करो, ठीक है। और बाकी की प्लेलिस्ट्स आपके सामने हैं, वो भी आप देखते रहिएगा और चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिएगा, रेगुलर अपडेट्स मिलते रहेंगे। हर रोज़ अब काफ़ी सारा कंटेंट आपके पास आने वाला है, तो stay tuned and all the best, bye bye.